बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। Shri paramhans अद्वैत मत Shri Granth, श्री प्रथम पातशाह जी का जीवन चरित्र। कुछ दिनों बाद Shri paramhans दयाल जी ने रामनगर में कृपा की। वहां पर एक प्रेमी ने, जिसका नाम चौधरी प्रेमचंद था, श्री चरणों में आकर प्रार्थना की, श्री महाराज जी, मैं बहुत समय से शुभ कर्म कर रहा हूँ। दिन में चार घंटे तो पूजा पाठ करता हूँ और चारों धाम घूम कर आया हूँ, फिर भी मुझे शांति प्राप्त नहीं हुई। ये सुनकर Shri paramhans दयाल जी ने मुस्कुराकर फरमाया कि इस मन की चंचलता समय के संत सतगुरु के उपदेश की कमाई तथा सतगुरु की कृपा से दूर हो सकती है, दूसरा और कोई उपाय नहीं। इस मन को एकाग्र करना सत, समय के सतगुरु की कृपा ही है। जब तक मन एकाग्र नहीं होता तब तक पूर्ण शांति अनुभव नहीं हो सकती। ये तो तुम स्वयं सोच सकते हो कि दुनिया की कोई भी वस्तु किसी के सुपुर्द हुए बिना उत्तम नहीं बन सकती। तो ये जन्म जन्मांतरों की अपवित्र मन बिना संत सदगुरु की शरण में जाने के कैसे निर्मल हो सकता है? तुम जो ग्रंथों का अध्याय करते हो, इनकी समझ बूझ और इन वचनों पर चलना भी तभी हो सकेगा जब समय के पूर्ण सदगुरु की शरण मिलेगी। वह ही वेद के भेद को जानने वाले होते हैं। क्या इस समय के रोगी को हजार वर्ष पहले वाले वेद और औषध औषधि ठीक कर सकती है? ये सुनकर वह श्री चरणों में गिर पड़ा। जैसे ही श्री चरणों की धूली उसके मस्तक पर लगी तो उसकी बुद्धि में प्रकाश होने लगा और सुरती मनोहर छवि की ओर आकर्षित हो गई। Shri paramhans दयाल जी ने उस पर कृपा दृष्टि की और उसकी विनय करने पर उसे शब्द का भेद बताया। जब उसने अभ्यास की कमाई की और सुरती को अंतर्मुख किया तो उस नाम की कमाई के कारण अंत मन में आत्मिक दृश्य देखे। जिस स्थान पर वह पहले सत्संग के लिए जाता था वहां गया तो सभी अन्य लोग चौधरी प्रेमचंद के बदले हुए रंग ढंग को देखकर चकित हो गए। अब तो उसकी आंखों में निराली ज्योति और हृदय में अनूठी मस्ती की लहर झूम रही थी। सब ने मिलकर उससे पूछा, तुम्हें क्या हो गया है? उसने उत्तर दिया, बलिहार जाऊं मैं अपने श्री सतगुरुदेव जी पर, जिन्होंने मुझ पर मुझ जैसे भूले भटके को अपना घर दिखाया और सुरती को इस संसार के मोह से स्वतंत्र कराकर अंतर्मुख कराया और शब्द का भेद बताया। इस प्रकार वह मुक्त कंठ से Shri paramhans दयाल जी के गुणवाद गाने लगा। उसकी बातें सुनकर सत्संग में आने वाले अन्य लोगों में भी श्रद्धा उत्पन्न हुई। वह भी चौधरी प्रेमचंद जी के साथ Shri paramhans दयाल जी के श्री दर्शनों के लिए गए। श्री दर्शन कर सबने श्री चरणों में प्रार्थना की, महाप्रभु आप कुछ दिन यहाँ रहकर अपने वचनों से हमें किरदारत करें। उनका श्री चरणों में प्रगाढ़ प्रेम तथा श्रद्धा देखकर Shri paramhans दयाल जी के ने उनकी विनय स्वीकार की। एक दिन सत्संग में Shri paramhans दयाल जी ने फरमाया, इस जीव के सच्चे साथी केवल संत सतगुरु ही हैं। शेष जितने भी संसारिक संबंध हैं उनका आत्मा से कोई संबंध नहीं, उनका संबंध मनुष्य के शरीर से है। जैसे मार्ग में यात्री आपस में मिलते हैं और बिछुड़ जाते हैं, ऐसे ही मनुष्य का संसार से संबंध है। इसी प्रकार दो दिन अमृत वचन होते रहे। तीसरे दिन चौधरी प्रेमचंद जी सड़क पर चलते चलते गिर गए और शरीर छोड़ दिया। तब सब सत्संगी आपस में कहने लगे कि ये चौधरी प्रेमचंद जी तो कहते थे कि मैंने अपना घर देख रखा है, Shri paramhans दयाल जी ने मुझे अपना घर दिखाया है, परंतु वह तो अकाल मृत्यु ही मर गए। रात को उस सत्संग के मुखिया लाला निर्मल दास जी को स्वप्न आया। क्या देखते हैं कि Shri paramhans दयाल जी हजारों प्रेमियों के मध्य में चमकते हुए सिंहासन पर सचखंड में विराजमान है और दोनों ओर एक एक सेवक चंवर झुला रहा है। उसने दरवाजे से चौधरी प्रेमचंद को अंदर आते हुए देखा। जब पास आया तो Shri paramhans दयाल जी ने मुस्कुराते हुए फरमाया, प्रेमचंद जी आ गए? उसने श्री चरणों में सिर झुकाकर विनय की, हाँ श्री प्रभु जी। Shri paramhans दयाल जी ने एक चंवर झुलाने वाले को आज्ञा दी, ये चंवर झुलाने की सेवा प्रेमचंद को दे दे और तुम किसी दूसरी सेवा में लग जाओ। श्री आज्ञा पाकर उस सेवक ने चंवर चौधरी साहब जी को दे दिया और स्वयं दूसरी सेवा में लग गया। मुखिया निर्मल दास जब नींद से उठा तो स्वप्न वाली घटना को याद कर बहुत प्रसन्न हुआ और दूसरे दिन सत्संग में जाकर हर्ष में कहने लगा, मैं अपनी आंखों से देख आया हूँ कि Shri paramhans दयाल जी स्वयं पार ब्रह्म और कली काल के जीवों के उद्धार के लिए धुरधाम से आए हैं। ये सुनकर सब प्रेमियों के संशय निर्वृत्त हो गए और वह श्रद्धा एवं प्रेम के साथ Shri paramhans दयाल जी के गुणवाद गाने लगे। तब सब संगत ने श्री चरणों में प्रार्थना की कि हमें भी सच्चे नाम की दीक्षा दी जाए। Shri paramhans दयाल जी ने उनका अगाध प्रेम देखकर उन्हें नाम धन को से किरदारत किया। वह लोग कृत्य कृत्य हो गए। कुछ दिन वहां अमृत वर्षा करने के बाद Shri paramhans दयाल जी आगरा में पधारे, जहां भी सत्संग प्रचार अथवा जीव कल्याण हेतु आश्रम स्थापित करते उसका शुभ नाम कृष्ण द्वारा रखा जाता। फिर आगरा से टेरी पधारे। पुण्य आपने अधिक समय टेरी में व्यतीत किया। टेरी में शीत की अधिकता थी, परंतु आप केवल एक मलमल का चोला पहनते थे। सर्दी के कारण 11 फरवरी 1915 को आपके श्री सकोमल तन के दाहिने भाग पर पक्षाघात के चिन्ह प्रतीत हुए। बन्नू, कोहाड़ तथा अन्य स्थानों से डॉक्टर बुलाए गए, परंतु डॉक्टरों की कुछ समझ में नहीं आया। आप स्वयं पार ब्रह्म सृष्टिकर्ता एवं कर्णधार थे। आपने जबकि बाल्यकाल से ही योग साधना से देह ध्यास पर विजय प्राप्त कर ली थी, तब आपको भला सर्दी तथा कष्ट से क्या वास्ता। ये तो आपकी निजी मौज थी। न मालूम किस परमार्थ कार्य की सिद्धि हेतु अथवा किस देवी विपत्ति का निवारण करने के लिए स्वयं अपने तन पर कष्ट सहन कर रहे थे। एक दिन आपने वचन फरमाए कि लोगों ने ये समझ रखा है कि हम बीमार हैं, किंतु वह भला क्या जाने इस रहस्य को। ये गुप्त भेद है, वह इन्हें नहीं जान सकते। वास्तव में संत महापुरुषों के हृदय समुंदर से भी गहरे, आकाश से असीम उच्च तथा धरती सम से निशु होते हैं। वह गुप्त रूप से मायावी जीवों का कष्ट अपने पर लेकर उन्हें भक्ति का सुखद मार्ग बतलाते हैं। इन रहस्यों को जीव बुद्धि समझ नहीं सकती। आपके आगमन से पहले सीमा प्रांत में अधिकांशत लोग भक्ति मार्ग से भटक चुके थे। अतएव मोह ममता एवं तृष्णा की ज्वाला में रात दिन झुलस रहे थे। आपने निरंतर सदुपदेशों की पावन धारा बहाकर सबको शीतलता प्रदान की। इस प्रकार प्रत्येक कष्ट को सहन करते हुए आपने सीमा प्रांत की दशा को सर्वदा पलट दिया। आपने संत महापुरुषों के स्वाभाविक लक्षणों को श्री रामचरितमानस की इस चौपाई के अनुसार सत्य सिद्ध कर दिया। साधु चरित्र शुभ चरित्र कपासु, निरस बिसत गुण में फल जासु। जो सही दुख परिछद्र तुरावा, बंदनीय जेही जग जस पावा। संतों के चरित्र कपास के समान कल्याणकारी है। ये चरित्र देखने में तो रहस्य हित होते हैं, परंतु उनका फल बड़ा गुणयुक्त है। कपास में रस तो कुछ नहीं, परंतु उसका फल गुण युक्त है। कपास गर्मी, शीत, वर्षा सहन कर उत्पन्न होती है, केवल दूसरों के भले की खातिर। वह कपड़ा बनकर दूसरों के तन को ढकती है, अर्थात आप दुख सहन कर दूसरों को सुख पहुंचाती है। इस प्रकार संत महापुरुष भी संसार में पहले कठिन साधना करके फिर संसार में अनेक कष्ट सहन करके जीवों के अवगुणों को ना देखते हुए उनका सुधार करते हैं। इसी से वे वंदना के योग्य होते हैं। बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय।